टी ट्वेंटी स्क्वाड में सिलेक्शन ना होने को लेकर चाहल ने कर दिया है रिएक्ट। जी हाँ दोस्तों, आपको पता ही है इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का टी ट्वेंटी सीरीज खेलने वाला है और उसमें सूर्या कुमार यादव को कैप्टन किया गया है और ऋतुराज गायकवाड़ को वाइस कैप्टन किया गया है, लेकिन चाहल का नाम उसमें है ही नहीं। तो इसी पर अब चाहल ने रिएक्ट करते हुए अब ट्विटर में ट्वीट किया है, कुछ नहीं लेकर बस एक स्माइली का इमोजी दे दिया है। अब वो पहले भी वर्ल्ड कप से पहले भी वो थोड़ा सा रिएक्ट किए थे, आरसीबी के सिलेक्शन ना होने को लेकर भी वो रिएक्ट किए थे, लेकिन ऐसे अगर बीसीसीआई का सिलेक्शन होता रहा तो चाहल तब खेलेगा ही नहीं। भाई बीसीसीआई को चाहल को साफ साफ कह देना चाहिए कि उनके थॉट प्रोसेस में अब चाहल नहीं है, क्या उनका परफॉर्मेंस है या एज इशू है, क्या तकलीफ है मुझे पता नहीं। आप क्या इस पर सोचते हो कमेंट में जरूर बताएं।